हलो स्यूजिन लास्ट वीडियो में हमने डिस्क्स किया का अल्टिफिकेशन ऑफ टीन और इंटरस्स उजीन पीजिया यानि की हमारे जो डिजायर डेंग एंट रेगमेंट है बणके उसकीका गाम की कॉपि मैं से मिल्लच उप कोपी पोलिमरेड़्स ञीरियॉक्शिन रियक्शन की मदद से बना सकते हैं अब उसकी हया dizendo से हमें बना ली जेधिशन आपकर हमारे जोट की हैं अब इस जोट योए तो हमारे डाक्टर के साथ ने von coffee इसके हमने बहुत सारी कॉपी बना दी है अब हमारा next step किया है installation of three component ये इसके होस्ट किया जाता है अब होस्ट किया हुदर हमें हमारे vector को डालने से पैसे host को क्या बना जाता है? अब हमारे इस desire DNA fragment है उसके अंदर भी हम क्या करेंगे? तो बोस्ट में अंटर करने से पहले ये हमारे desire DNA fragment ही उपर एक marker cycle thing की marker DNA यानि की वो हमें डिसकस किया था कि ऐसा एक marker जी जिससे हमें पता चाह सकें कि हमारा desire DNA host में पहुचा है कि नहीं पहुचा तो यहाँ पर हम लेगे आज़ा मातर जी MP MP sylin resistance gene तो यहाँ पर हम amphicillin resistance gene लेगे वो एक करेंगे अब हमने क्या किया तो यह हमारे desire DNA fragment को host में डा दिया रहा है अब यह host में पहुच गया है मारदर जीन के साहर अब यह host bacteria जो है उसे हम culture यानि एक medium प्रवाइड करेंगे इसकंदर जब उसी को पर nutrition देगा तो वो growth करेगा तो यह भी growth करेगा अब यहाँ पर हम 2 medium प्रवाइड करेंगे एक में क्या है एक में medium में तो दो medium की जर्ट नहीं है एक medium में यहाँ पर angrysal ब्रवाइड की सीम डाला है तो यह प्रवाइड पहले angrysaline में grow नहीं हो पाता और इसम्पन ले लेगी यह वोट स्पेक्टिया E कोली है तो यह E कोली बेखे लिया जो है पहले angrysaline में grow नहीं कर पाता था अब जो तुमने इसके अंदर अब आप पर जीन as an antipycilling resistance add किया गा और जो हम इसके क्लिचर मेडिया में antipycilling डालेगे तो क्या होगा तो क्या होगा कि equally तो पहले क्या था कि उसके पास antipycilling resistance में ही था तो उमर जाएगा लेकिन हमने जो उसके अंदर हमारा इसारा बैक्टर क्याना था इसके साथ साथ एक resistance मार्पर जीन पी डाला था तो अब क्या होगा अगर ये antipycilling क्यों में ग्रोग होगा इसमें कि हम पनफॉम हो जाएंगे कि हमारा जो डाका हुआ डिसायर दिये हैं रभू पोज गया तो यहां पे antipycilling अगर दिसंजी इस वर्पर अमारता जी clear ये हमने अंदर की डिसकस किया हुआ है रभूना इस साइड में तो evaluation of recombinant दिये into the horse clear है कि horse के तर हम कैसे दालते हैं तो horse को हम competent बनाते हैं competent करने से easily vector अंदर होता है बैकर जब enter करेंगे तब उसमें एक मातर स्विन डाल के enter करेंगे तो यहां पे हमने ऐसा मातर जीन क्या डाला है तो antipycilling resistant genes तो ecoli bacteria मैंने antipycilling वाले बीडियों में grow नहीं करता था अब जो हमने antipycilling के अंदर grow करवाया क्यों हो गड़ा तो इसलिए हमने से साथ के हाथ पर antipycilling resistant genes नहीं डाल दिया था तो यहां पे हम नहीं यह जो है mark कर रहा है तो इसलिए हमने marker gene क्या कहते है तो आपको इंसलिशिस और recombinant DNA नी टू बोस क्लियर है हम बोस के अंदर यह मारत के साथ जंदर डानेंगे क्लियर है और next है obtaining the packaging gene product यह हमने क्या दिया यह बोस के अंदर डाल दिया वो multiplication करेगा वो growth करेगा उसके numbers करेंगे तो यह हमारी genes हमें मिलेगे उसकी product कैसे? कैसे हमें मिल सकती है तो बैक्टे लिए को जब हम grow करवाते क्या तो बैक्टे लिएा को ग्रोह करवाते है तो उसके साथ साथ हमारे genes, जो है भी grow होगे तो बो growth होने के लिए पहले तो क्या करना है तो बैटलिया को ब्रो करवाने के लिए हमें specific medium देना होगा जिसके अंदर वो ब्रो कर पाएगा क्योंकि जो हमें product चाहिए वो DNA नहीं होगा वो DNA के express जो भी protein जो भी antibiotic को बनाएगा वो चाहिए कि तो वो product हमें जो चाहिए क्योंकि उसके लिए हमें जो है उसे एक specific conditions provide करने होती है क्योंकि बैटलिया है तो बैटलिया को हमें ग्रो करवाना है ग्रो करवाएंगे तभी उसके अंदर जो हमारा डीजायल जीन पहुचा रहा है तो उसके अंदर एक्सप्रेस होगा एक्सप्रेस अंदर पहुच दाया अब यह जो जीन का वो जीन के पास क्यापश्प्री है कि वो antibiotic provide कर सकता है के तो वो क्या होगा तो वो antibiotic बनाएगा अब उसे हम कैसे भो कर रहें जी तो पहले तो हम क्या होता है, क्योंगी होता हे Nuclear ही आपो छाज हम लैभिक्डों करते है। उसे मीडिया में पर सालियत उप्रॉडक्ट नहीं मिल पाती एक नॉपस बरचाते हैं पर क्या है तो अँपने नहीं मिलती हैं उस Tand के अंगर पहले ही तो हम क्या करेंगे तो ये Tand को Stryle करेंगे Stryle को यार है आपको Free of Organisms उसको Free of Organisms करेंगे तो उसके अंदर बहुत सारे से वे होते है जिसके तू Culture Blood, Culture Blood ना रहेंगे जिसके अंदर हम Bacteria को Grow करवाएंगे और Bacteria को से इस Culture Blood ना रहेंगे इस Nutrition एक चाहिए उसके सार्थाम से चाहिए तो पीएज स्पेशिवी तैंबरीचर ति ये तैंबरीचर समस होते है तो Bacteria को Add जाये तो सवाएज ना से अप्लाई करेंगे तो उससे Continuous Seer की Health से क्या तकर होंगी मिक्स कटे रहे होंगे तो क्या create होगी तो पर जब कुछ हम स्पिलर करते हैं तो ओम चंडर कुटिक है तो यहां पर ओम ब्रेकर्स भी है तो हम Bacteria का उप्लूद कर रहने के एक आप पारो यह तर यूस कर सकते हैं इसके आप पर दागा को दिको एक सब्धीन तैंक है जाप एक मतर है जो कि इसससे स्पिलर कर रहे हैं तो इससे स्पिलर कर रहे हैं जो कि इससे एक जगा से सिंपली आप साड़ी है और भूलगा यह टेयूप जो है कि मॉन्दर है, टेपरेटर सेंसर है प्रिये थेंसर है मेडियूम है उससारी शीसे सीव रहे हैं बर इसमें जो है न जो स्पार्ज स्पिलर टेक में डिफल सही है यहां में बबल्स पॉर्ब में आज सप्राई होगी तो आज क्या पर रहे हैं तो यहां पे इससे जगा पे आज़ी आज़ पाएगी और सब इससे एज़ी आज़ी आज़ी हो रहा है तो अच्छे से मिलेगी तो यह लोटेक में डिफल सथी है यहां इससराई आज़ी जा रहे है और यहां पे बबल्स पॉर्ब में जो है सप्लाइ तो बारो-्रेक्टर जान नखन पे यह इससे बापको डार्णा में भी तो यहाँ पे जो हमने बारो रेक्टर डाला है, अब वो को असे बारो रेक्टर में इक standard conditions provide थे हैंगी उसे क्यों नुद्रीशिन, pH, temperature, इस भी रबाल से प्रेश्यर, culture, सारी चीजों को अंडर पंट्रोल में रखा जाता है इसमेंसे हमँडा कात निकाल है कि इसमेंसे फूरा का निकाल ड़े, टैस्ट करें और पता चांस करें कि हमारे प्रड़क्त इतने लेवल में है तो यह सारी पश्बंड की सिसक्षैमं दर होती है और इसमें से लिख चेक कर चाहते हैं बाद में अगर हैं जब हमारी product इस बाव रेक्टर में बन चाहे हम इसमें से downstream processing याने कि product बन गई है downstream process के through हम इस broad में से there are various methods होती है इसमें से हमारी product जो है इसमें से chemical process के through defocus कर सकते हैं separate कर सकते हैं और हमारी desired product हमें मिल सकती है तो यहां पर आपको जो चक्तर है फत्म होता है इस चक्तर में basic thing आपको recombinant power technology को है उसे ज्यान रखना है उसकी जो process है उसे ज्यान रखना है ओके स्टुडियन स्टैंगे स्टुडियन